मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Aftab study classes में। आज के इस वीडियो में हम लोग tgt art के लिए यहाँ पर हम लोग राजस्थानी चित्रकला से संबंधित जयपुर शैली को यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। और हम लोगों का सिलेबस एक तरफ से चल रहा है। यहाँ पर सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा था भारत के प्रागैतिहासिक कला केंद्र, फिर उसके बाद में हम लोगों ने एक सिंधु घाटी सभ्यता जो है इसे कंप्लीट किया था। उसके बाद भारतीय चित्रकला के छः अंक, इन्हें हमने पढ़ा था। फिर हमने पढ़ा है भारतीय लघु चित्रकला, और अब हमारा चल रहा है राजस्थानी शैली, और जिसके अंतर्गत आज हम पढ़ने वाले हैं जयपुर शैली को। ठीक है, तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। ठीक है, और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ठीक है, और इसके साथ साथ में यदि आपने इससे पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप लोग उन्हें भी देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम लोग जयपुर शैली। सबसे पहले हम लोग एक बार जो भी हमारा ये नोट्स यहाँ पर है, ठीक है, उसे हम लोग एक बार पढ़ेंगे, उसके बाद उसका रिवीजन करेंगे, और उसके बाद उससे संबंधित जो भी आपके इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं उन्हें हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो आइएगा यहाँ पर देखिएगा, भारत का पेरिस किसे कहते हैं? जयपुर को। तो पहला प्रश्न आपको ये याद करना है, भारत का पेरिस जयपुर को कहा जाता है। जयपुर का दूसरा नाम है पिंक सिटी, गुलाबी शहर। पिंक सिटी के नाम से कौन सा शहर जाना जाता है? तो आप बताएंगे जयपुर। जयपुर की स्थापना किसने की थी? जयपुर की स्थापना सवाई जयसिंह ने की थी। तो यहाँ तक आपको क्लियर हुआ होगा। भारत का पेरिस जयपुर को कहते हैं, पिंक सिटी जयपुर को कहते हैं। जयपुर की स्थापना किसने की थी? सवाई जयसिंह ने की थी। आगे देखिए, ढूंढार शैली और कछवाहा शैली ये जयपुर शैली के अन्य नाम हैं। एक तो आपका जयपुर शैली है, और जयपुर शैली के अगर आपसे कहा जाए कि और क्या-क्या नाम हो सकते हैं, तो एक कौन सा है? ढूंढार शैली और कछवाहा शैली। जयपुर शैली का उद्भव एवं विकास, ये कब से, मतलब इसका उद्भव कब हुआ था और इसका विकास कब तक हुआ? तो 1700 ईस्वी से लेकर 1900 ईस्वी तक इसका, मतलब 1700 में तो इसका उद्भव हो गया और 1900 तक इसका विकास होता रहा। तो आपका ये काल कितना है? 1700 से 1900 ईस्वी तक।
यहाँ पर आप देखिएगा जयपुर शहर के वास्तुकार विद्याधर भट्टाचार्य हैं, ठीक है। विद्याधर भट्टाचार्य जयपुर शहर के वास्तुकार हैं। जयपुर शैली को राजा सवाई जयसिंह द्वारा संरक्षण मिला। नाम याद कर लीजिएगा आप लोग, राजा सवाई जयसिंह के द्वारा संरक्षण मिला था जयपुर शैली को। यूरोपीय भित्ति चित्रण का प्रभाव जयपुर शैली पर पड़ा। तो जयपुर शैली पर किसका प्रभाव पड़ा? यूरोपीय भित्ति चित्रण का प्रभाव पड़ा, ठीक है। यूरोपीय भित्ति चित्रण का प्रभाव जयपुर शैली पर पड़ा। जयपुर शैली पर सर्वाधिक प्रभाव किसका पड़ा? तो आप बताएंगे मुगल शैली का, ठीक है। देखिए पॉइंटों को आप देखिएगा कि जयपुर शैली पर सर्वाधिक प्रभाव किसका पड़ा? मुगल शैली का। और यूरोपीय भित्ति चित्रण का भी इस पर प्रभाव पड़ा, ठीक है। आगे देखिए, जयपुर में वेधशाला मतलब जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया? सवाई जयसिंह ने करवाया था। जयपुर में वेधशाला जिसे हम जंतर मंतर कहते हैं, इसका निर्माण किसने कराया? सवाई जयसिंह ने। और इसके बारे में एक पॉइंट है यहाँ पर, आप लोग इसको देखिएगा कि जंतर मंतर को 1 अगस्त 2010 को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। जंतर मंतर को 1 अगस्त 2010 को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया। जयपुर ये किसके लिए प्रसिद्ध है? ब्लू पॉटरी के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। जयपुर जो है ये ब्लू पॉटरी के लिए प्रसिद्ध है। आगे देखिए, बिहारी सतसई के लेखक कौन है? बिहारी लाल। तो आप लोग इसको याद रखिएगा कि बिहारी सतसई के लेखक कौन है? बिहारी लाल। और बिहारी सतसई का सर्वप्रथम चित्रण जयपुर में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? जयपुर में। और जयपुर शैली आप लोग पढ़ रहे हैं इसलिए ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। आमेर में अमूर्त पर अधिक चित्र बने हैं। आमेर भी एक शहर है जयपुर में ही, ठीक है। और इसमें अमूर्त पर जो है सबसे ज़्यादा चित्र बने हैं। इसके बाद यहाँ पर आप लोग देखिएगा, मीनाकारी के लिए प्रसिद्ध क्या है? जयपुर। मीनाकारी के लिए प्रसिद्ध है जयपुर। हवा महल का निर्माण सवाई जयसिंह ने करवाया था 1799 ईस्वी में जयपुर में। तो पहली बात तो ये हो गई, हवा महल कहाँ स्थित है? जयपुर में। हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? सवाई जयसिंह ने। कब करवाया था? 1799 में। तो आपको सभी बातें यहाँ से क्लियर करनी है।
अगला प्रश्न आपका है, जयपुर शैली के प्रमुख चित्रकार कौन-कौन हैं? तो आप सभी चित्रकारों के नाम याद करिएगा। मुहम्मद शाह, मुहम्मद शाह, साहिब राम, लक्ष्मण दास, हीराचंद, गोविंद, राम सेवक, दयाराम और भी हैं, ठीक है। तो इतने के नाम यहाँ पर लिखे हैं, आप लोग इन्हें अच्छे तरीके से पढ़िएगा। मुहम्मद शाह, साहिब राम, लक्ष्मण दास, हीराचंद, गोविंद, राम सेवक, दयाराम। जयपुर शैली के भित्ति चित्र बनाए जाते हैं, गीली सतह पर बनाए जाते हैं, ठीक है, गीली सतह पर बनाए जाते हैं। सूरत खाना की स्थापना सवाई जयसिंह ने की, ठीक है, सवाई जयसिंह ने की। चित्रों के निर्माण के लिए जयपुर में। कहने का मतलब है कि सूरत खाना की स्थापना किसने करवाई? सवाई जयसिंह ने। कहाँ पर? जयपुर में। और किस लिए? तो चित्रों के निर्माण के लिए। जयपुर में ईसर लाट सिटी पैलेस का निर्माण सवाई ईश्वरी सिंह ने करवाया। तो जयपुर में क्या क्या? ईसर लाट और सिटी पैलेस, तो इसका निर्माण किसने करवाया? सवाई ईश्वरी सिंह ने करवाया था। आगे देखिए, जयपुर में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में महाराणा Maharaja school of arts and crafts की स्थापना राम सिंह ने की थी। ठीक है, याद कर लिया आपने। जयपुर में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में Maharaja school of arts and crafts की स्थापना राम सिंह ने की। महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय ने देश भर में कुल कितनी वेधशालाओं का निर्माण करवाया? तो आप लोग बताएंगे पांच वेधशालाओं का निर्माण करवाया था देश भर के अंदर। जयपुर में, उज्जैन में, बनारस, दिल्ली और मथुरा। जयपुर, उज्जैन, बनारस, दिल्ली, मथुरा। अगला प्रश्न है, गोवर्धन धारण का प्रसिद्ध चित्र जयपुर के सिटी पैलेस संग्रहालय में है। कहाँ पर है? जयपुर के सिटी पैलेस संग्रहालय में गोवर्धन धारण का प्रसिद्ध चित्र स्थित है। इसके बाद आगे देखिएगा, अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में तत्कालीन इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ एवं युवराज अल्बर्ट के स्वागत में जयपुर शहर को गुलाबी रंग से सवाई राम सिंह ने आच्छादित करवा दिया था।
ठीक है, 1876 ईस्वी में तत्कालीन इंग्लैंड की महारानी थी एलिजाबेथ और युवराज अल्बर्ट, इनके स्वागत में जयपुर शहर को गुलाबी रंग से रंगवाया गया था। और किसने? सवाई राम सिंह ने, इनके स्वागत के लिए, सवाई राम सिंह। आगे आप लोग यहाँ पर देखिएगा, जयपुर शैली का वह चित्र जो आदमकद व्यक्ति चित्र बनाने के लिए प्रसिद्ध था, साहिब राम। ठीक है, तो साहिब राम थे, इन्होंने आदमकद व्यक्ति चित्र बनाने के लिए ये प्रसिद्ध हैं। ठीक है, साहिब राम। जयपुरी फ्रेस्को ये इटालियन फ्रेस्को पेंटिंग के समान है। जयपुरी फ्रेस्को जो है ये इटालियन फ्रेस्को पेंटिंग के समान है। जयपुर में स्थित प्रमुख स्थापत्य कौन-कौन से हैं? तो आप इन सभी के नाम याद करिएगा। जंतर मंतर, हवा महल, सिटी पैलेस, आमेर का किला, गोविंद देव जी का मंदिर, जयपुर का किला, बी एम बिरला तारामंडल। ये सभी जो भी स्थापत्य कलाएँ हैं ये सब मतलब कहाँ पर स्थित हैं, बात ये की गई है, जयपुर में है सभी चीज़ें। ठीक है, जयपुर में। तो कैसे भी आ सकता है, पूछा सकता है कि जंतर मंतर कहाँ स्थित है। ठीक है, तो आप इस टाइप से याद रखेंगे, जयपुर शैली जो आपकी है उसके अंतर्गत इतने सारे स्थापत्य कला का निर्माण हुआ है। जयपुर शैली में किस रंग की अधिकता है? हरे रंग की अधिकता है जयपुर शैली में। ठीक है, हरे रंग की अधिकता है। जयपुर के प्रारंभिक काल को आमेर शैली कहा जाता है। जयपुर चित्रों का सर्वाधिक संग्रह जयपुर पोथी खाना में हुआ। इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पर जयपुर शैली को कंप्लीट तरीके से पढ़ लिया है। अब सबसे पहले हम लोग यहाँ पर फिर से इसका एक बार रिवीजन करेंगे और रिवीजन करने के बाद हम लोग अपने जो हमारे बहुविकल्पी प्रश्न हैं हम लोग उन्हें भी यहाँ पर देखने वाले हैं उसके बाद। और जब आप इतना सब कुछ याद कर लेंगे तो आपसे प्रश्न आराम से बन जाएंगे। इसलिए एक बार रिवीजन और उसके बाद यहाँ पर प्रश्नों के उत्तर। ठीक है, तो यहाँ से आप लोग देखिएगा, एक बार हम लोग फिर से देख लेते हैं। भारत का पेरिस किसे कहते हैं? जयपुर को कहते हैं भारत का पेरिस। पिंक सिटी के नाम से कौन सा शहर जाना जाता है? आप बताएंगे जयपुर। जयपुर की स्थापना कब हुई थी, किसने की थी? सवाई जयसिंह ने जयपुर की स्थापना की थी। जयपुर शैली के अन्य क्या-क्या नाम हैं? ढूंढार शैली और कछवाहा शैली, ये जयपुर शैली के अन्य नाम हैं। जयपुर शैली का उद्भव और विकास कब से कब तक हुआ? 1700 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक इसका उद्भव और विकास हुआ।
जयपुर शहर के वास्तुकार विद्याधर भट्टाचार्य हैं। ठीक है, जयपुर शहर के वास्तुकार विद्याधर भट्टाचार्य हैं। जयपुर शैली को राजा सवाई जयसिंह द्वारा संरक्षण मिला था। तो संरक्षण किसने दिया था? राजा सवाई जयसिंह ने जयपुर शैली को संरक्षण दिया था। यूरोपीय भित्ति चित्रण का प्रभाव जयपुर शैली पर पड़ा है और मुगल शैली का प्रभाव भी पड़ा है। ठीक है, तो यूरोपीय भित्ति चित्रण का प्रभाव और मुगल शैली का प्रभाव दोनों का प्रभाव पड़ा है जयपुर शैली पर। अगर कहा जाए सर्वाधिक प्रभाव तो आप बताएंगे मुगल शैली का पड़ा, और सिर्फ ऐसे ही पूछा जाए ऑप्शन के हिसाब से हो जाएगा। ठीक है, कोई प्रॉब्लम आपको यहाँ पर नहीं आने वाली। जयपुर में वेदशाला जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया? सवाई जयसिंह ने करवाया जंतर मंतर वेदशाला का निर्माण, और इसे 1 अगस्त 2010 को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया। तो आप डेट भी याद कर लीजिएगा कि जंतर मंतर जो जयपुर में है वेदशाला, उसे 1 अगस्त 2010 को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया। जयपुर ब्लू पॉटरी के लिए प्रसिद्ध है। बिहारी सतसई के लेखक बिहारी लाल हैं और बिहारी सतसई का सर्वप्रथम चित्रण जो है ये जयपुर में ही हुआ था। ठीक है, कहाँ हुआ था? जयपुर में। आमेर में अमूर्त पर अधिक चित्र बने। अब आते हैं आगे, मीनाकारी के लिए प्रसिद्ध कौन सा शहर है? तो आप बताएंगे जयपुर। हवा महल का निर्माण जो है ये सवाई जयसिंह ने करवाया था। किसने करवाया? सवाई जयसिंह ने करवाया, जयपुर में करवाया, 1799 ईस्वी में करवाया। तीनों पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जयपुर शैली के प्रमुख चित्रकार कौन-कौन से हैं? मोहम्मद शाह, मोहम्मद शाह, साहिब राम भी हैं, लक्ष्मण दास, हीराचंद, गोविंद, राम सेवक, दयाराम, ये सभी चित्रकार जयपुर शैली के हैं। जयपुर शैली के भित्ति चित्र बनाए जाते हैं, गीली सतह पर बनाए जाते हैं। जयपुर शैली के भित्ति चित्र जो हैं ये गीली सतह पर बनाए जाते हैं। सूरत खाना की स्थापना सवाई जयसिंह ने की। किसने की? सवाई जयसिंह ने। चित्रों के निर्माण के लिए की और जयपुर में की। ठीक है, तीनों पॉइंट आपको क्लियर होने चाहिए कि सूरत खाना की स्थापना सवाई जयसिंह ने की थी, चित्रों के निर्माण के लिए की और जयपुर में की। जयपुर में ईसरलाट सिटी पैलेस का निर्माण किसने करवाया? सवाई ईश्वरी सिंह ने करवाया। सवाई ईश्वरी सिंह ने करवाया।
जयपुर में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में Maharaja school of arts and crafts की स्थापना राम सिंह ने की। महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय ने देश भर में कुल कितनी वेधशालाओं का निर्माण करवाया? पाँच। जयपुर, उज्जैन, बनारस, दिल्ली, मथुरा। गोवर्धन धारण का प्रसिद्ध चित्र जयपुर के सिटी पैलेस संग्रहालय में है। कहाँ पर है? जयपुर के सिटी पैलेस संग्रहालय में है। अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में तत्कालीन इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ एवं युवराज अल्बर्ट के स्वागत में जयपुर शहर को गुलाबी रंग से सवाई राम सिंह ने आच्छादित करवा दिया था। तो आप इसे भी आप लोग याद रखेंगे। आगे आप देखेंगे जयपुर शैली का वह चित्र जो आदमकद व्यक्ति चित्र बनाने के लिए प्रसिद्ध था, तो कौन सा चित्रकार है? Sahib Ram. Jaipur fresco Italian fresco painting के समान है। जयपुर फ्रेस्को जो है ये इटालियन फ्रेस्को पेंटिंग के समान है। जयपुर में स्थित प्रमुख स्थापत्य कौन कौन से हैं? तो आप याद करेंगे जंतर मंतर, हवा महल, सिटी पैलेस, आमेर का किला, गोविंद देव जी का मंदिर, जयपुर का किला और इसके बाद बी एम बिरला तारामंडल। ये सभी जयपुर में स्थित प्रमुख स्थापत्य कलाएं हैं, ठीक है। इसके बाद आगे देखिएगा, जयपुर शैली में किस रंग की अधिकता है? हरे रंग की अधिकता है जयपुर शैली में। जयपुर के प्रारंभिक काल को आमेर शैली कहा जाता है। जयपुर चित्रों का सर्वाधिक संग्रह जयपुर पोथीखाना में हुआ। इस तरीके से आप लोगों के यहाँ पर जो है ये आपका जो जयपुर शैली था वो आपका यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब इसके हम लोग प्रश्न लगाते हैं, ठीक है। ये प्रश्न पिछली बार जो आपके आए हुए हैं, ठीक है, उन्हीं को हमने यहाँ पर लिया है और आप इनमें देखिएगा कि आपको कितना नॉलेज हो चुका है यहाँ पर। देखिए, ढूंढाड़ शैली के नाम से कौन सी चित्रकला जानी जाती है? तो अभी आपने पढ़ी जयपुर शैली, इसे ही कहते हैं कछवाहा शैली, ठीक है। तो कछवाहा का भी नाम इसका है और ढूंढाड़ शैली, तो क्या बताएंगे आप लोग? जयपुर शैली। ये देखिए टीजीटी 2005 में प्रश्न पूछा गया था। अगला देखिएगा, संगीत से संबंधित चित्रों को क्या कहते हैं? तो इसे हम लोग क्या कहते हैं? रागमाला। ये प्रश्न आपके लिए नहीं आया था, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पर टीजीटी 2003 में आया है, ठीक है। संगीत से संबंधित चित्रों को क्या कहते हैं? रागमाला। जयपुर शैली का सर्वाधिक प्रभाव किस शैली पर पड़ा? किस शैली का है? मतलब क्या है, जयपुर शैली पर सर्वाधिक प्रभाव किस शैली का है? मुगल शैली का है, ठीक है। मुगल शैली का प्रभाव सबसे अधिक है। आगे देखिए, जयपुर चित्रकारों की प्रिय विषय वस्तु रही है।
बिहारी सतसई, ठीक है, बिहारी सतसई। और देखिएगा, कछवाहा शैली को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो आप पढ़ चुके हैं जयपुर शैली। तो इस तरीके से यहाँ पर हमारे सिर्फ पांच प्रश्न थे और आप लोगों ने यहाँ पर देखा है, आपने पहले जयपुर शैली को पढ़ा है, उसके बाद आपने इसके प्रश्न उत्तर लगाए हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो आप लोग वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर यदि आप लोग पहली बार आए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। अगर आप लोग इससे पहले की और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आपको सभी का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप लोग और भी वीडियोस देख लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में हमें बता भी दीजिएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।